हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम राकेश वर्मा और मेरी यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में जानेंगे आत्मनिर्भर भारत अभियान से जुड़े महत्वपूर्ण तथ्यों को। तो चलिए देखते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कोविड 19 वैश्विक महामारी से बचाव हेतु लगाए गए लॉकडाउन से लगभग स्थिर हो गई अर्थव्यवस्था में नए सिरे से जान फूंकने के लिए 12 मई 2020 को 20.97 लाख करोड़ रुपए के आत्मनिर्भर भारत अभियान चलाए जाने की घोषणा की, जो चार एल या four L focus four L पर फोकस करेगा। तो वह इस प्रकार है। पहला है भूमि, लैंड, दूसरा है श्रम, लेबर, तीसरा है तरलता, लिक्विडिटी, और चौथा है कानून, लॉ। आत्मनिर्भर भारत अभियान की विस्तृत रूपरेखा वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने 13, 14, 15, 16 और 17 मई 2020 को घोषित की, जिसमें सूक्ष्म, लघु एवं मध्यम उद्यमों, कृषि तथा सहायक क्रियाएं, कामगारों, प्रमुख उद्योगों के त्वरित विकास हेतु अनेक पैकेज शामिल हैं। आत्मनिर्भर भारत के पांच स्तंभ हैं, पांच स्तंभों पर आधारित है। तो आत्मनिर्भर भारत के पांच स्तंभ हैं, वह इस प्रकार हैं। पहला है अर्थव्यवस्था जो वृद्धि, सीट परिवर्तन नहीं बल्कि लंबी छलांग सुनिश्चित करती है। दूसरा है बुनियादी ढांचा जिसे भारत की पहचान बन जाना चाहिए। और तीसरा प्रणाली जो 21वीं सदी की प्रौद्योगिकी संचालित व्यवस्थाओं पर आधारित हो। चौथा उत्साहितशील आबादी, उत्साहशील आबादी, दोस्तों एक कंबाइन है, उत्साहशील आबादी जो आत्मनिर्भर भारत के लिए हमारी ऊर्जा का स्रोत है। और पांचवा मांग जिसके तहत हमारी मांग एवं आपूर्ति श्रृंखला को, आपूर्ति श्रृंखला की ताकत का उपयोग पूरी क्षमता से किया जाना चाहिए। इससे जुड़े अन्य महत्वपूर्ण तथ्यों में संगठित क्षेत्र के लिए EPFO को विनियमन में संशोधन किया गया ताकि श्रमिक अपने अग्रिम गैर वापसी आकस्मिक खर्च या तीन महीने का अग्रिम वेतन जो भी कम हो का 75% तक ले सकें और इससे 4.8 करोड़ कर्मचारियों को फायदा होगा। अगला है तथ्य, राज्य सरकार को भवन और निर्माण करने वाले मजदूरों के लिए कल्याण निधि में मौजूद लगभग इकतीस हजार करोड़ रुपए का उपयोग करने का निर्देश दिया गया है, जिससे उन लोगों की मदद की जा सके जिनको लॉकडाउन के कारण आर्थिक समस्या का सामना करना पड़ा। रोजगार को बढ़ावा देने हेतु रोजगार को बढ़ावा देने हेतु मनरेगा के लिए आवंटन में वर्ष 2020-21 के लिए चालीस हजार करोड़ रुपए की वृद्धि। प्रधानमंत्री ई विद्या डिजिटल ऑनलाइन शिक्षा तक बहु माध्यम पहुंच के लिए एक कार्यक्रम जिसे जल्दी शुरू किया जाएगा। दिवाला कार्यवाही शुरू करने के लिए न्यूनतम सीमा को बढ़ाकर एक करोड़ <clears throat> सॉरी एक करोड़ किया जाएगा। पहले यह सीमा एक लाख थी। महामारी की स्थिति के आधार पर एक वर्ष तक नई दिवाला कार्यवाही की शुरुआत नहीं की जाएगी। केंद्र सरकार ने केवल वर्ष 2020-21 के लिए राज्यों की उधार की सीमा तीन प्रतिशत से बढ़ाकर पाँच प्रतिशत करने का निर्णय किया। रक्षा उत्पादन में आत्मनिर्भरता को बढ़ाने के लिए मेक इन इंडिया को बढ़ावा दिया जाएगा। अगला तथ्य है, रक्षा उत्पादन में नीतिगत सुधार करते हुए स्वचालित मार्ग के जरिए रक्षा विनिर्माण में एफडीआई की सीमा उनचास प्रतिशत से बढ़ाकर चौहत्तर प्रतिशत करने का निर्णय लिया है। पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के आधार पर परिचालन और रखरखाव के वास्ते दूसरे चरण की बोली लगाने के लिए छह और हवाई अड्डों की पहचान की गई है। उपग्रह प्रक्षेपण और अंतरिक्ष उपग्रह प्रक्षेपण और अंतरिक्ष आधारित सेवाओं में निजी कंपनियों को समान अवसर प्रदान किए जाने का निर्णय। कैंसर और अन्य बीमारियों के लिए सस्ता उपचार प्रदान करने और मानवता के कल्याण को बढ़ावा देने के लिए चिकित्सा आइसोटोप के उत्पादन के लिए ट्रिपल पी मोड में अनुसंधान रिएक्टर स्थापना करने का निर्णय भी लिया गया है। किसानों के लिए कृषि द्वार आधारित ढांचे पर केंद्रित एक लाख करोड़ का कृषि आधारभूत ढांचा कोष सूक्ष्म खाद्य उपक्रमों के औपचारिकरण के लिए दस हजार करोड़ की योजना। प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के माध्यम से मछुआरों के लिए बीस हजार करोड़ रुपए का प्रावधान।
पशुपालन बुनियादी ढांचा विकास कोष के लिए पंद्रह हजार करोड़ रुपए का प्रावधान। टमाटर, प्याज, आलू टॉप से टोटल के ऑपरेशन ग्रीन के अंतर्गत सभी प्रकार फलों, सब्जियों को शामिल करते हुए 500 करोड़ रुपए का प्रावधान। औषधीय या हर्बल खेती को प्रोत्साहन देने के लिए 4000 करोड़ के परिव्यय का प्रावधान। सरकार किसानों को बेहतर मूल्य प्राप्ति के लिए आवश्यक वस्तु अधिनियम में संशोधन करेगी। इसके तहत अनाज, खाद्य तेल, तिलहन, दलहन, प्याज और आलू सहित कृषि खाद्य पदार्थों को नियंत्रण से मुक्त किया जाएगा। किसानों को विपणन का विकल्प प्रदान करने के लिए कृषि विपणन सुधार के लिए एक केंद्रीय कानून तैयार किया जाएगा। प्रवासी श्रमिकों को भारत में किसी भी उच्च मूल्य वाली दुकान से राशन खरीदने में सक्षम बनाने के लिए मार्च 2021 तक प्रौद्योगिकी प्रणाली का उपयोग होगा और वह एक राष्ट्र एक कार्ड प्रणाली, एक कार्ड, एक सॉरी एक राष्ट्र और एक कार्ड। प्रवासी श्रमिकों और शहरी गरीबों के लिए सस्ते किराए के आवास परिसरों की योजना शुरू की जाएगी। अगला तथ्य है, शिशु मुद्रा ऋण लेने वालों को 12 माह के लिए दो दो प्रतिशत ब्याज की छूट। स्ट्रीट वेंडरों के लिए स्ट्रीट वेंडरों के लिए पाँच हजार करोड़ की ऋण सहायता। प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी के तहत एमआईजी के लिए क्रेडिट लिंक्ड सब्सिडी योजना के विस्तार के माध्यम से आवासन क्षेत्र और मध्यम आय समूह को सत्तर हजार करोड़ का प्रोत्साहन। कैंपा फंड का उपयोग करते हुए रोजगार सृजन के लिए छह हजार करोड़ रुपए। नाबार्ड के माध्यम से किसानों के लिए तीस हजार करोड़ रुपए के अतिरिक्त आपातकालीन कार्यशील पूंजी। किसान क्रेडिट कार्ड योजना के तहत ढाई करोड़ किसानों को दो लाख करोड़ रुपए का प्रोत्साहन। एमएसएमई एमएसएमई सहित व्यवसायियों के लिए तीन लाख करोड़ रुपए की आपातकालीन कार्यशील पूंजी सुविधा। कर्ज बोझ से दबे एमएसएमई के लिए बीस हजार करोड़ का अप्रधान ऋण।
अगला है MSME fund of funds, MSE funds of funds के माध्यम से पचास हजार करोड़ रुपए की इक्विटी सुलभ कराई जाएगी। जून, जुलाई एवं अगस्त 2020 के वेतन महीनों के लिए व्यावसायिक और संगठित कामगारों के लिए कर्मचारी भविष्य निधि संबंधित सहायता तीन माह और बढ़ाई गई। ईपीएफओ द्वारा कवर किए जाने वाले सभी प्रतिष्ठानों की नियुक्तियों और कर्मचारियों के लिए ईपीएफ अंशदान को अगले तीन महीनों के लिए 12% से घटाकर 10% किया जाएगा। अगला है एनबीएफसी, एचएफसी, एमएफआई के लिए तीस हजार करोड़ रुपए की विशेष तरलता योजना। एनबीएफसी, एमएफआई की देनदारियों के लिए पैंतालीस हजार करोड़ रुपए की आंशिक ऋण गारंटी योजना 2.0। डिस्कॉम के लिए नब्बे हजार करोड़ रुपए की तरलता सुलभ कराई जाएगी। रियल एस्टेट परियोजना रियल एस्टेट परियोजना के या को राहत सभी पंजीकृत परियोजनाओं के लिए पंजीकरण एवं पूर्ण होने की तारीख को छह माह तक बढ़ाया जाएगा। व्यवसाय के लिए व्यवसाय के लिए कर राहत, धर्मार्थ ट्रस्टों और गैर कॉरपोरेट व्यवसाय एवं वर्षों से लंबित आयकर रिफंड, वर्षों से जो परसों नहीं दोस्तों, वर्षों से लंबित आयकर रिफंड तुरंत जारी किया जाएंगे। और वित्त वर्ष 2020-21 की शेष अवधि के लिए स्रोत पर कर कटौती और स्रोत पर संग्रहित कर की दरों को 25% की कटौती। तो दोस्तों ये थे आज के वीडियो में महत्वपूर्ण अभियान से जुड़े तथ्य। तो आशा करता हूँ आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.